दोस्तों नमस्कार। Moving Average को फॉलो करते हुए किस प्रकार से मैसिव रिटर्न बनाए जा सकते हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको यहाँ पे डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूँ। अगर आप यहाँ पे लॉन्ग टर्म या शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हैं तो इस वीडियो के अंदर आप यहाँ पे प्लीज बने रह सकते हैं। अगर आप यहाँ पे इंट्राडे या फिर ऑप्शन ट्रेडर हैं तो इस वीडियो से आप यहाँ पे निकल सकते हैं, ताकि आपका समय यहाँ पे जाया ना हो। ओके, दोस्तों यहाँ पे Moving Average को यूज कैसे कर सकते हैं मैसिव रिटर्न के लिए, इससे पहले मैं यहाँ पे इसके बेसिक्स को समझ लेते हैं। ये बनती है यहाँ पे किस प्रकार से, क्या इसके अंदर कैलकुलेशन रहती है, ये आपको यहाँ पे पता होना चाहिए Moving Average का, जिसको हम यहाँ पे नॉर्मल भाषा में एम ए लाइन भी बोलते हैं। ओके, दोस्तों अक्सर आपने यहाँ पे देखा होगा जब भी हम यहाँ पे Moving Average का यूज करते हैं वहाँ पे हम टाइम पीरियड का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि थर्टी एम ए हम लगाते हैं, फोर्टी एम ए लगाते हैं, कभी हम यहाँ पे फिफ्टी एम ए लगाते हैं और कभी यहाँ पे वन फिफ्टी एम ए लगाते हैं लॉन्गर पीरियड के लिए, और दो सौ एम ए लाइन भी हम यहाँ पे लगाते हैं और तीन सौ एम ए लाइन भी हम यहाँ पे लगाते हैं। अब सबसे पहले आपको ये समझना होगा Moving Average के अंदर टाइम पीरियड हम यहाँ पे लगाते क्यों हैं। चलिए मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। अगर मैं यहाँ पे थर्टी एम ए लाइन लगाता हूँ तो इसका मतलब हुआ तीस दिन के दौरान, ध्यान देना तीस दिन के दौरान यहाँ पे जो एवरेज प्राइस है किसी भी स्टॉक की वो यहाँ पे कितनी रही, ये उसकी कैलकुलेशन है। इसको निकालने का बिल्कुल सरल तरीका है, ये मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। और ऐसे यहाँ पे दो सौ एम ए लाइन यहाँ पे लगाते हैं। दो, दो सौ एम ए लाइन का मतलब ये हुआ दो सौ दिन के दौरान जो उसकी एवरेज क्लोजिंग प्राइस है वो यहाँ पे कैलकुलेट होगी और एक लाइन यहाँ पे बनते जाएगी, यानी कि दो सौ दिन के दौरान इस स्टॉक का एक एवरेज भाव क्या रहा, एवरेज प्राइस जिसको हम यहाँ पे बोलते हैं। जैसे हम यहाँ पे किसी भी स्टॉक का यहाँ पे सीएजीआर निकालते हैं उसी तरह से इसको निकालने का दोस्तों यहाँ पे फॉर्मूला बिल्कुल सरल और सिंपल फॉर्मूला है, इसको आप यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको Moving Average का बेसिक जरूर पता होना चाहिए। इसके लिए हम यहाँ पे सीधे एनएसई की वेबसाइट में चले जाएंगे। एनएसई की वेबसाइट में जैसे आप यहाँ पे आते हैं तो निफ्टी फिफ्टी आप यहाँ पे ओपन कर लेंगे। तो निफ्टी फिफ्टी के सारे ही स्टॉक यहाँ पे खुल चुके हैं और यहाँ पे कोई भी स्टॉक आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे ग्रासिम इसके अंदर सेलेक्ट कर लेता हूँ और नेक्स्ट पेज हमारे पास यहाँ पे ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं हिस्टोरिकल डेटा, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने यहाँ पे हिस्टोरिकल डाटा आपके सामने आ जाएगा और यहाँ पे आप थ्री मंथ सेलेक्ट करेंगे। थ्री मंथ जैसे आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ पे आप फिल्टर पे क्लिक कर सकते हैं और उसके बाद डाउनलोड सीएसवी यहाँ पे आपको डाउनलोड करना है। जैसे आप यहाँ पे डाउनलोड कर लेते हैं, अब एक्सेल सीट में दोस्तों हमको यहाँ पे देखना होगा कितने दिन की क्लोजिंग प्राइस हमारे पास यहाँ पे अवेलेबल है जो डाउनलोड यहाँ पे हुई है। तो अगर मैं इसको चेक करूँ तो यहाँ पे एक सौ चौबीस दिन की है, तो इसके लिए मेरे को यहाँ पे कम करना होगा, यानी कि एक सौ बीस दिन का मेरे को यहाँ पे चाहिए, या तो मेरे को यहाँ पे दो सौ दिन का चाहिए या एक सौ बीस दिन का, क्योंकि दो सौ दिन का यहाँ पे डाउनलोड हुआ नहीं है, तो मैं यहाँ पे एक सौ बीस दिन का ही यहाँ पे लूंगा। थ्री रो मैं यहाँ से डिलीट कर दूंगा और मेरे पास यहाँ पे एक सौ बीस दिन की क्लोजिंग प्राइस रह जाएगी। तो यहाँ पे आप क्लोज प्राइस देख सकते हैं। इसको मैं सिंपली यहाँ पे हाईलाइट कर दूंगा और इसको हमको क्या करना है, पूरे को सम कर देना है, यानी कि इनको जोड़ देना है।
इसको मैंने यहाँ पे प्लस कर दिया है, जितने भी यहाँ पे क्लोजिंग प्राइस थी, और जो क्लोजिंग प्राइस मैंने यहाँ पे निकल के आ रखी है one lakh seventy five thousand five hundred forty four. अब यहाँ पे जो मेरे पास डेटा है वो 120 दिन का है, तो 120 दिन से मेरे को यहाँ पे डिवाइड कर देना है, वो मेरे पास यहाँ पे 120 दिन की एवरेज प्राइस आ जाएगी। तो इसके लिए सिंपल सा फॉर्मूला है is equal to closing price divide by 120 days. तो मेरे पास जो यहाँ पे क्लोजिंग प्राइस पहुंची है एक हजार चार सौ बासठ। अब मेरे को यहाँ पे चेक करना होगा चार्ट पे, क्या चार्ट पे भी यही प्राइस आई है moving average की, ये देखना होगा। ग्रासिम का मैं यहाँ पे चार्ट ओपन कर लूंगा, ये ग्रासिम का चार्ट है, यहाँ पे मेरे को moving average की प्राइस यहाँ पे देखनी होगी। इसके लिए जो moving average है मैंने यहाँ पे दो सौ एम लगाई है, इसको मेरे को यहाँ पे 120 करना होगा, क्योंकि जो मैं कैलकुलेशन यहाँ पे एक्सेल शीट के अंदर आपके सामने की वो 120 की यहाँ पे की थी, 120 दिन की। तो 120 दिन में यहाँ पे अगर फिल करता हूँ और डन यहाँ पे करूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एक हजार चार सौ बासठ इस कॉर्नर पे जो moving average इसकी प्राइस है। तो 120 दिन के जो यहाँ पे एवरेज प्राइस है ग्रासिम की वो एक हजार चार सौ बासठ की है। अगर इसी प्रकार से मैं इसकी यहाँ पे 200 दिन का moving average प्राइस यहाँ पे निकालूं तो यहाँ पे आपके सामने अपीयर हो जाएगी इसकी जो एक्चुअल एवरेज प्राइस है वो यहाँ पे कितनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 1305, यानी कि ये स्टॉक हमको यहाँ पे इस प्राइस पे मिलना चाहिए एक टाइम पे। अगर यहाँ पे टाइम एक महीना और ऊपर हम निकल जाते हैं तो इस कंडीशन में एम ए लाइन भी यहाँ पे ऊपर को चली जाएगी, जो एवरेज प्राइस है इसकी यहाँ पे बढ़ जाएगी, 1305 की जगह 1350 हो सकती है। ओके, इसका बेसिक आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। ये जो एम ए लाइन है किस प्रकार के फॉर्मूले से बनती है, हर कैंडल पे इसके अंदर फॉर्मूले कैलकुलेट होते हैं, तब जाके एम ए लाइन हमारे पास यहाँ पे बनती है। यही एम ए लाइन यहाँ पे एक्सेल शीट के अंदर भी आसानी से बन जाती है और वही चीज यहाँ पे भी आपको दिखाई देती है। अब यहाँ पे दोस्तों समझना होगा जो मैसिव रिटर्न है वो यहाँ पे आपके किस प्रकार से बन सकते हैं, इसको थोड़ा सा आप ध्यान से देखिएगा। इसके लिए मैं दोस्तों यहाँ पे H D F C bank का यहाँ पे चार्ट ओपन कर लूंगा, क्योंकि दो सौ एम ए लाइन या तीन सौ एम ए लाइन जो भी हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं वो डिपेंड करता है क्या वो उस स्टॉक को यहाँ पे सपोर्ट करता है या नहीं करता है। तो स्टॉक के ऊपर भी, भी ये डिपेंड रहता है, यानी कि ये दो सौ एम ए लाइन हर स्टॉक के अंदर मैच नहीं होगा। जो यहाँ पे क्वालिटी स्टॉक होगा उसी के अंदर ही मैच होगा। सबसे पहली बात, आपको ऐसे स्टॉक यहाँ पे सेलेक्ट करने हैं मैसिव रिटर्न के लिए जो 200 या 300 एम ए लाइन के साथ यहाँ पे मैच होते हों। अब यहाँ पे मैसिव रिटर्न किस प्रकार से बन सकते हैं इसको आप थोड़ा सा आप ध्यान से देखिएगा। तो इसको मैं शुरू से इसके चार्ट को यहाँ पे देखूंगा और यहाँ पे तरीका बताऊंगा किस प्रकार से आपको इसको यूज करना है। अगर मैं यहाँ पे 200 एम ए लाइन पे निवेश करता हूँ, जैसे मैंने आपको ईटीएफ के अंदर बताया था, तो यहाँ पे हमको ये प्राइस मिली। तो यहाँ पे इसकी प्राइस कितनी है 26। शुरू से लेके अभी तक का मैं चार्ट यहाँ पे देखूंगा तो 26 एग्जिट हम दोस्तों यहाँ पे कब करेंगे, दो सिनेरियो इसके हैं यहाँ पे।
एक अगर आप यहाँ पे शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हैं, यानी कि स्विंग की तरह आप यहाँ पे ट्रेड करते हैं या निवेश करते हैं, तो आपको जो पिछला हाई है यहाँ पे है, तो यहाँ पे आपकी एग्जिट लगनी चाहिए, एग्जिट प्राइस आपकी ये होनी चाहिए। तो फर्स्ट टाइम हमारी आप देख सकते हैं यहाँ पे एग्जिट प्राइस थी, जैसी प्राइस यहाँ पे पहुंची यहाँ पे हम एग्जिट कर देंगे और इसको मैं यहाँ पे मेजर कर दूंगा कितना profit हमने यहाँ पे लिया। यहाँ हमने निवेश किया और यहाँ पे हम एग्जिट हो गए प्रीवियस हाई पे। 24% का रिटर्न हमने यहाँ पे बनाया केवल एक या दो हफ्ते के अंदर। तो यहाँ पे हमारी एग्जिट प्राइस जो प्रीवियस हाई है इसको आप यहाँ पे जरूर नोट कर लीजिएगा। और उसी प्रकार से जो यहाँ पे लॉन्ग इन्वेस्टर हैं, जो थोड़ा सा यहाँ पे लंबा निवेश अपना खींचना चाहते हैं और ज़्यादा profit के लिए, तो इसका आपको यहाँ पे जो एम ए लाइन से इसका जो एवरेज हाई रहता है, एम ए लाइन से एवरेज हाई, इसको आपको यहाँ पे चेक करना होगा। तो एवरेज हाई कितना देता है इसको आपको एग्जिट प्राइस रखना होगा। तो जैसे कि इसकी अगर आप यहाँ पे एवरेज हाई देखेंगे एच डी एफ सी बैंक का दो सौ एम ए लाइन से, तो तकरीबन इसका जो रहता है 35% या 38% इतना एम ए लाइन से ऊपर नीचे जाते रहता है। तो 38 या 35% के लिए आप यहाँ पे जा सकते हैं जब आप यहाँ पे फर्स्ट टाइम निवेश करते हैं। यहाँ पे आप इंटर हुए और यहाँ आप एग्जिट हुए, और शॉर्ट टर्म के लिए आप यहाँ पे इन जगहों पे जा सकते हैं, यानी कि 24% जो प्रीवियस इसका हाई है। सिंपल एग्जिट करने के बाद जो भी आपने profit बनाया उसको आप यहाँ पे नेक्स्ट जगह पे यहाँ पे निवेश करेंगे या दूसरे स्टॉक के अंदर, क्योंकि इसी प्रकार से और भी स्टॉक आपको यहाँ पे चूज करने होंगे, क्योंकि बीच में आप यहाँ पे खाली बैठे नहीं रह सकते, मैसिव रिटर्न नहीं बन पाएगा। अगर आपको यहाँ पे मैसिव रिटर्न बनाना है तो जैसे यहाँ पे एच डी एफ सी बैंक है उसी प्रकार का और भी यहाँ पे लार्ज कैप कंपनी आपको यहाँ पे ढूंढने होंगे निफ्टी फिफ्टी से या निफ्टी हंड्रेड से, या फिर म्यूचुअल फंड के पोर्टफोलियो से भी आपको स्टॉक यहाँ पे मिल जाते हैं। उसी प्रकार से जो दूसरी बार हमको यहाँ पे मौका मिला वो यहाँ पे हमको मौका मिला। अब इस सिनेरियो में देखो यहाँ पे होता क्या है, क्योंकि प्राइस यहाँ पे काफी नीचे गिर चुकी है। यहाँ पे हमने निवेश किया और उसके बाद यहाँ पे प्राइस देखो जो करेक्शन हुआ इन लेवल से और नीचे चले गया। तो इस कंडीशन में 21% यानी कि थ्री टाइम और हम यहाँ पे निवेश करेंगे हर टेन परसेंट में। यहाँ पे हमने किया, फिर टेन परसेंट और गिरा, यहाँ पे किया, फिर टेन परसेंट गिरा, यहाँ पे किया, जो क्वालिटी स्टॉक है। तीन जगह जब हम यहाँ पे निवेश करेंगे हमारी जो एवरेज प्राइस है वो यहाँ पे आ जाएगी, यानी कि इसके मिड पॉइंट पे। अगर मिड पॉइंट में इसका देखूं तो थर्टी के आसपास पुरानी प्राइस में यहाँ पे एच डी एफ सी बैंक की देख रहा हूँ, तो थर्टी से जो एग्जिट प्राइस मेरी यहाँ पे रहेगी वो यहाँ पे रहेगी इस हाई के पास। क्या यह हाई हमको मिलता है, इसको हमको यहाँ पे देखना होगा। जी हाँ, यह हाई हमको यहाँ पे मिल चुका है। इस जगह पे हमको इसकी एग्जिट प्राइस मिल चुकी है जो इसका प्रीवियस हाई है। यहाँ पे आप डबल टॉप देख रहे हैं यहाँ पे, तो इन जगह पे हमको यहाँ पे एग्जिट का मौका मिला। तो लगभग यहाँ पे अगर आप अपना profit देखते हैं इस लेवल से एवरेज प्राइस यहाँ पे थी यहाँ तक का, तो लगभग यहाँ पे 32% का हमारा यहाँ पे profit रहता है। तो इसी प्रकार से आपको यहाँ पे कंटिन्यू निवेश करना है 8 या 10 स्टॉक के अंदर, तो यहाँ पे आप मैसिव रिटर्न बना पाएंगे लॉन्ग टर्म में। उसी प्रकार से दोस्तों मैं यहाँ पे आगे बढ़ूंगा, हर जगह आपको एच डी एफ सी बैंक के अंदर मौका मिलेगा निवेश करने का। फिर से यहाँ पे दो सौ लाइन को टच किया, हमने यहाँ पे निवेश किया और प्रीवियस जो यहाँ पे हाई था आप यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे हम एग्जिट कर देंगे। और उसी प्रकार से फिर यहाँ पे हमको मौका मिला और प्रीवियस हाई पे हम यहाँ पे एग्जिट कर देंगे। यहाँ मौका मिला, जब भी ये दो सौ लाइन से नीचे गिरता है, टेन परसेंट नीचे गिरेगा तो ही हमको यहाँ पे दोबारा निवेश करना है, हर टेन परसेंट में, उससे पहले नहीं करना है। तो यहाँ पे हमारे पास दो बार का यहाँ पे इन्वेस्टमेंट का मौका था। अगर मैं इसको मेजर करूं, यहाँ पे हमने निवेश किया, उसके बाद एक कितना गिरा इसको हमको यहाँ पे मेजर करना होगा फोर्टीन परसेंट। इट मीन्स हमने यहाँ पे दो टाइम निवेश किया है। उसके बाद हम यहाँ पे वेट करेंगे प्रीवियस हाई तक पहुंचने का। तो यहाँ पे हमारी एग्जिट प्राइस मिल चुकी है। यहाँ हमने निवेश किया और यहाँ हमने एग्जिट किया क्योंकि ये प्रीवियस हाई के पास था। तो इस प्रकार से हम यहाँ पे डिसीजन ले सकते हैं। अगर आप यहाँ पे time to time profit book करते रहेंगे, जो आपका यहाँ पे profit बना, मान लीजिए आपने हंड्रेड परसेंट profit बनाया या ट्वेंटी एट परसेंट आपने यहाँ पे profit बनाया, ट्वेंटी एट परसेंट मैं यहाँ पे ले जाऊंगा। तो इसी ट्वेंटी एट परसेंट को आपको यहाँ पे सर्कुलेट करना है दूसरे स्टॉक के अंदर। इसको बोलते हैं यहाँ पे मैजिक ऑफ कंपाउंडिंग या पावर ऑफ कंपाउंडिंग। कंपाउंड आपको यहाँ पे जरूर करना है मैसिव रिटर्न बनाने के लिए। उसी प्रकार से इस स्टॉक के अंदर मैं यहाँ पे आगे बढ़ते रहूंगा, यहाँ फिर से हमको मौका मिला और आगे बढ़ूंगा, यहाँ मौका मिला, यहाँ पे देखो एग्जिट का भी मौका हमको यहाँ पे मिल रहा है और इंटर का भी मौका मिल रहा है, यानी कि हम डिसीजन ले सकते हैं मुझे यहाँ पे कहाँ एग्जिट करना है। और मैं यहाँ पे आगे बढ़ते रहूंगा, फिर से हमारे पास यहाँ पे मौका मिला, एवरेज भी किया, लेकिन प्रीवियस जो हाई है इसको टच नहीं कर पाया। कारण था यहाँ पे बहुत बड़ा फॉल यहाँ पे हो चुका था, यानी कि दो हज़ार आठ के अंदर, इसको बोलते हैं क्रैश। तो इस कंडीशन में काम नहीं करेगा यहाँ पे, क्योंकि क्रैश है एक एक्सीडेंट है। ध्यान देना दोस्तों, ये एक्सीडेंट है, तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से इसको छोड़ सकते हैं जब भी इस तरह का यहाँ पे क्रैश होता है, या small small quantity in crash के अंदर आप यहाँ पे निवेश कर सकते हैं। तो इस कंडीशन में भी आपको यहाँ पे कभी ना कभी बाउंस बैक जरूर मिलता है profit बुक करने का। तो यहाँ पे भी आपको मौका मिला, जब ये गिरते रहा आप यहाँ पे टेन परसेंट में निवेश करते रहे और उसके बाद इन जगहों पे आपको एग्जिट का मौका भी मिला, या अगर आप यहाँ पे बने रहे प्रीवियस हाई के लिए तो वो प्रीवियस हाई का मौका भी आपको जल्दी ही मिल गया इन जगहों पे। लगभग आप देख सकते हैं दो हज़ार नौ के अंदर, केवल एक साल के अंदर। अगर इन जगहों पे हम यहाँ पे कंटिन्यू निवेश हमने रखा होता तो यहाँ पे जो हमारी एवरेज प्राइस है वो तकरीबन यहाँ पे होती और जो profit हमारा यहाँ पे बनता वो तकरीबन आप यहाँ पे देखते हैं सेवेंटी फोर परसेंट का। और स्टॉक सिलेक्शन में दोस्तों यहाँ पे एक सावधानी आप यहाँ पे जरूर रखिएगा, एक चीज़ का आप जरूर यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ऐसे स्टॉक यहाँ पे सेलेक्ट करना जो दो सौ एम लाइन से ऊपर ज़्यादा रहते हों, अगर आपने इस तरह के स्टॉक को यहाँ पे सेलेक्ट कर दिया जो हमेशा यहाँ पे दो सौ लाइन से नीचे रहता है, ध्यान देना दो सौ लाइन से नीचे रहता है, अचानक वो एक दिन ऊपर जाता है या फिर एक महीना ऊपर जाता है, उसके बाद दो सौ लाइन पे यहाँ पे आता है, तो यहाँ पे आप निवेश करेंगे तो यहाँ पे आप फंस भी सकते हैं, क्योंकि उसके बाद अगर वो दो सौ लाइन से नीचे आएगा ऊपर जाएगा ही नहीं। तो हमेशा यहाँ पे क्वालिटी स्टॉक ही यहाँ पे चूज करना, जैसे यहाँ पे H D F C bank है, कोटक बैंक है, एक्सिस बैंक आपका है, रिलायंस है, बजाज फाइनेंस है। तो ये था दोस्तों यहाँ पे moving average का सिंपल सा फंडा, किस प्रकार से यहाँ पे पैसा बनाया जाता है moving average को यूज करते हुए। और इसका फॉर्मूला मैंने आपको यहाँ पे क्लियर समझा दिया। दो सौ एम ए लाइन मतलब 200 दिन के दौरान जो इसकी क्लोजिंग प्राइस है, हर दिन की क्लोजिंग प्राइस आपको यहाँ पे लेनी है, उन सबको यहाँ पे आपको प्लस करना है और 200 से उसको डिवाइड कर देना है, वो आपके यहाँ पे एवरेज प्राइस आ जाएगी किसी भी स्टॉक की। तो एवरेज प्राइस हमारे पास यहाँ पे क्या है, 200 एम ए लाइन। और कुछ दिन पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि करंट प्राइस HDFC bank की है एक हज़ार पाँच सौ अड़सठ। यहाँ पे हमको निवेश करने का मौका मिला था HDFC bank के अंदर, आपने यहाँ पे किया होगा। इसके अंदर अगर आप रिटर्न देखेंगे इस जगह से लेके अभी तक का जो रिटर्न है वो लगभग 9.8% का है। जो टारगेट यहाँ पे होनी चाहिए वो यहाँ पे होनी चाहिए शॉर्ट टर्म के लिए, यानी कि स्विंग के लिए, तो 15% के रिटर्न आपके यहाँ पे बनते हैं। तो ये थी दोस्तों यहाँ पे moving average के बारे में एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन, किस प्रकार से आप यहाँ पे moving average के जरिए मैसिव इनकम कर सकते हैं stock market के अंदर। अगर वीडियो यहाँ पे अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर जरूर करें। अगर चैनल पे आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.